आज की जो हमारी चर्चा है वो है Ayurvedic and Unani Tibbia college and hospital के रिगार्डिंग, जहाँ पे आयुर्वेदिक और यूनानी के सारे मेडिसिन के रिगार्डिंग आपको जानकारी दी जाती है, साथ ही में बैचलर्स और पोस्ट ग्रेजुएशन की भी डिग्री दी जाती है। अगर मैं हिस्ट्री पे चर्चा करूँ तो सबसे पहले 1883 में Hazeek-ul-Mulk Hakim Abdul Majeed Majeed Khan Sahib sir के द्वारा इसकी पहली बारी स्टैब्लिशमेंट की गई एज अ madrasa-e-tibiya, और उस टाइम पे twenty third of July 1889 में इससे पहली बारी इनॉग्रेट किया करवाया गया by Deputy Commissioner of Delhi जो उस टाइम पे थे। और उसके बाद जैसे ही Modern Medicine और Science ने अपनी जगह बनाई समय के साथ, तभी madrasa-e-tibiya को रीस्टैब्लिश किया गया नई बिल्डिंग में Karol Bagh में बाय Masih-ul-Mulk Hakim Ajmal Khan साहब के द्वारा। और ये जो foundation stone रखी गई वो रखी गई थी Lord Hardinge सर के द्वारा, जो उस टाइम पे Viceroy of India हुआ करते थे twenty ninth of March 1916 में। और इस institute को इनॉग्रेट करवाया गया हमारे भारत, हमारे Father of Nation के द्वारा, महात्मा गांधी जी के द्वारा इन थर्टीन्थ ऑफ फरवरी 1921 में। एक छोटा सा ना हम ऑफिशियल वेबसाइट टूर कर लेते हैं Ayurvedic and Unani Tibbia College की। So A and U Tibbia College and Hospital, आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि Ayurvedic and Unani Tibbia College जो है इनका हॉस्पिटल भी रन होता है, ठीक है। अगर आप पहला इंटरफेस ओपन करोगे, basically A and U Tibbia College and Hospital के आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो वो कुछ इस तरीके से आपके सामने पहला इंटरफेस ओपन होगा। Delhi के हॉस्पिटल्स का, मिनिस्टर साहब का, फिर अभी जो करंट सीएम है हमारे Delhi के, उनकी फ़ोटोज़ वगैरह लगेगी। स्क्रॉल डाउन करोगे तो नोटिफिकेशन आपको सामने में दिखेगा। इसके बाद आवर सर्विसेज में आप कुछ कुछ सर्विसेज चेक कर सकते हो, जैसे लेटेस्ट उनका था इंटरनेशनल डे ऑफ योगा। फिर यहाँ पे ना Ayurvedic and यूनिया Unani Tibbia College and Hospital के हिस्ट्री के बारे में दिया गया है कि ये किस तरीके से 1883 में शुरू की गई थी और किस तरीके से फिर आगे इसकी जर्नी कंटिन्यू रही है, यहाँ पे कैसे पहली बारी हॉस्पिटल की स्टैब्लिशमेंट की गई थी। इसके बाद थोड़ा सा आप ऊपर आओगे, होम में आप अगर चेक करोगे, सॉरी अबाउट अस में चेक करोगे तो यहाँ पे एक्ट्स एंड रूल्स, कोर्सेज को आप एक बारी एक्सप्लोर कर सकते हो कि फ़िलहाल कौन-कौन से कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर यूजी पे मैं क्लिक करूँ नोटिफिकेशन वाले पे, तो फ़िलहाल बैचलर में दो डिग्रियाँ प्रोवाइड की जा रही है, Bachelor of Ayurvedic Medicine and Surgery और दूसरा है Bachelor of Unani Medicine and Surgery.
जिसके बारे में डिटेल्स वगैरह दिया हुआ है कि 85 परसेंट जो है वो Delhi को लोगों के लिए, Delhi के जो बेसिकली लोग हैं, और 15 परसेंट जो है उसमें रेस्ट ऑल इंडिया के पीपल आते हैं, ठीक है। Delhi कोटा यहाँ पे डिवाइडेड है। इसके बाद दूसरा अगर आप क्लिक करोगे कि MD में कौन कौन से कोर्सेज प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो यहाँ पे फ़िलहाल तीन कोर्सेज आपको दिखाई देंगे, Ayurveda Vachaspati MD और MS इन Ayurveda, फिर Mahir-e-Tibb MD और MS in Unani, MD in MD Homeopathy, उनके फ़ीस वगैरह के रिगार्डिंग बातचीत दी गई है, ठीक है। ये सब आप चेक कर सकते हो। इसके बाद और थोड़ा सा अगर आप आगे बढ़ोगे तो यहाँ पे फैकल्टीज़ आप चेक कर सकते हो, हिस्ट्री चेक कर सकते हो। हिस्ट्री के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया कि किस तरीके से इस institution की शुरुआत हुई थी, इनके फाउंडर कौन है, तो Hakim Ajmal Khan Sahib है, जिनकी बॉर्न जो 1868 में हुई थी और 1927 में इनकी डेथ हुई है। इस हिसाब से ये चीज़ें शुरू हुई हैं। फिर डिपार्टमेंट आप चेक कर सकते हो, कॉलेज डिपार्टमेंट Ayurvedic सेक्शन है, कॉलेज डिपार्टमेंट यूनानी सेक्शन है, फिर एक हॉस्पिटल Ayurvedic डिपार्टमेंट है, हॉस्पिटल यूनानी डिपार्टमेंट है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनके हॉस्पिटल्स भी चलते हैं, तो आप यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो आपको पता चलेगा कि फ़िलहाल इनके पास तीन विंग है। इस तरीके से आप अकेडमिक्स में एक बार ही आप क्लिक कर सकते हो, अकेडमिक्स में आप चेक कर सकते हो रिजल्ट वगैरह, प्रोस्पेक्टस आप देख सकते हो, प्रोस्पेक्टस Ayurveda का, प्रोस्पेक्टस यूनानी का, दो डिफरेंट डिफरेंट प्रोस्पेक्टस है। आपकी जिस फील्ड में इंटरेस्ट है उस हिसाब से आप फिर क्लिक करके आप चेक करोगे। मैं एक बार ही आपको दिखा दे रही हूँ प्रोस्पेक्टस, मैंने ये Ayurveda का ओपन कर रखा है, इसमें आप पढ़ सकते हो कि कैसी कैसी चीज़ें यहाँ पे शुरू की, की गई हैं और कैसे आपको ये डिग्री प्रोवाइड की जाएगी पूरी होलिस्टिक मैनर में। इसके बाद प्रोस्पेक्टस मैं यूनानी पे अगर क्लिक करूँगी तो वो भी कुछ इसी तरीके से ओपन होगा, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो जो भी आपको डिग्री मिलेगी ना वो Delhi विश्वविद्यालय से ही अफिलिएटेड रहेगी, इस बात की आप क्लैरिटी रखोगे, ठीक है। कॉन्टैक्ट अस में जाके आप देख सकते हो कि उन्होंने क्या नंबर वगैरह, ईमेल आईडी, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रखी है। प्लस मैप में भी इन्होंने बता रखा है कि भाई कहाँ पे Ajmal Khan road, block 56, Karol Bagh, Karol Bagh metro station से उतर के ना एकदम नज़दीक में ही है, आप आराम से चेक कर सकते हो, ठीक है। आप एक बारी ना खुद भी कॉलेज वगैरह ना जाके देखो, अगर आपको इंटरेस्ट है पर्टिकुलरली कि नहीं हमें तो भाई Ayurvedic and Unani Tibbia College and Hospital में ही एडमिशन लेना है, ठीक है। So this will be all about website tour of Ayurvedic and Unani Tibbia College and Hospital by Mission Delhi University. अगर Delhi विश्वविद्यालय के आपको किसी और महाविद्यालय के रिगार्डिंग किसी तरीके की कोई जानकारी चाहिए या किसी तरीके का कोई डाउट है तो आप हमारे Playlist को एक्सेस कीजिए Delhi यूनिवर्सिटीज़ कॉलेज, वहाँ पे Delhi विश्वविद्यालय के सारे महाविद्यालयों के रिगार्डिंग, इसका मतलब 85 प्लस से जो ज़्यादा महाविद्यालय अभी फ़िलहाल हैं अफिलिएटेड Delhi विश्वविद्यालय से, उन सभी के रिगार्डिंग आपको जानकारी मिलेगी। इसके साथ ही आपको CUET के रिगार्डिंग भी सारी जानकारी मिलेगी, चाहे वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो या फिर पेपर स्ट्रक्चर पे डिस्कशन हो। मैं Playlist की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, साथ ही मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगी, या फिर मुझसे आप वन ऑन वन चर्चा भी कर सकते हो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे at the rate mission Delhi University, या मुझे मेल भी कर सकते हो DU dot Delhi Bytes at the rate Gmail dot com, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हो mission Delhi University. Even for other performance booster courses हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कीजिए W W dot Delhi Bytes dot in, या फिर प्ले स्टोर से आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो Delhi Bytes. अब देखो, अगर मैं कोर्सेज़ की बात करूं तो फ़िलहाल यहाँ पे दो कोर्सेज़ प्रोवाइड किए जाते हैं, एक बैचलर की और एक मास्टर्स की। बैचलर में दो सब्जेक्ट है, bachelor of Ayurvedic medicine and surgery और दूसरा है bachelor of Unani medicine and surgery. यही अगर मैं पीजी की बात करूँ तो Ayurvedic Vachaspati, MD और MS इन Ayurveda, Mahir-e-Tibb, MD और MS इन यूनानी, और जो तीसरा है वो है MD इन Homeopathy. अब अगर मैं आपको एक कॉमन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताऊं बैचलर में एडमिशन लेने की, तो आप क्लास ट्वेल्थ पास होने चाहिए या फिर क्लास ट्वेल्थ में आपकी अपीयरिंग होनी चाहिए। इसके साथ ही जो कोर्स फ़ी है यूजी या पीजी का, काफ़ी सस्ता कोर्स यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। दो से तीन हज़ार में आप दोनों, या फिर तो आप बैचलर या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री आप ले सकते हो। ये मैंने पर ईयर कहा है। इवन इनके ना हॉस्टल्स भी हैं, ये भी आप जाके एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। इनके खुद के हॉस्पिटल भी ये रन करते हैं और इनकी जो डिग्रियां आपको मिलेंगी वो डायरेक्टली Delhi विश्वविद्यालय से ही अफिलिएटेड रहेगी। So this will be all about this lecture. जल्दी से अब मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताओ कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, Ayurvedic या यूनानी, या फिर आप किसी और महाविद्यालय के रिगार्डिंग, किसी और कॉलेज के रिगार्डिंग Delhi विश्वविद्यालय के बारे में आप जानकारी चाहते हो, उसके रिगार्डिंग भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। हमारे सारे सोशल मीडिया के Links नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। Do comment us, do subscribe Mission Delhi University, powered by Delhi Bytes.